नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर।
झारखंड बीएससी नर्सिंग 2024 की तिथियों की घोषणा, पंजीकरण 24 अगस्त से शुरू। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगी परीक्षा बोर्ड यानी जेसीईसीईबी ने झारखंड बीएससी नर्सिंग प्रवेश 2024 की तारीखों की घोषणा कर दी है। खबर है कि आवेदन प्रक्रिया 24 अगस्त 2024 से ही शुरू हो गई है। इच्छुक छात्रों को अंतिम समय में किसी भी समस्या से बचने के लिए समय सीमा से पूर्व अपना आवेदन पूरा कर लेना चाहिए। बता दें कि आवेदन की शुरू होने की तिथि है 24 अगस्त 2024, वहीं आवेदन के समाप्त होने की अंतिम तिथि 9 सितंबर 2024 है। साथ ही बता दें कि आवेदन में किसी प्रकार की त्रुटियों का सुधार करने का समय 10 सितंबर 2024 तक का निर्धारित है। वहीं एग्जाम जी हाँ प्रवेश परीक्षा तिथि और समय 21 सितंबर 2024 है। अगले दो दिन में झारखंड, बंगाल, उड़ीसा पहुंचेगा निम्न दबाव। मौसम विभाग ने कहा है कि झारखंड में कहीं-कहीं गरज के साथ वर्षा होगी और कुछ इलाकों पर वज्रपात भी हो सकती है। बताया गया है कि अगले पाँच दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नजर नहीं आ रही है। खबर है कि निम्न दबाव का क्षेत्र बनने के बाद यह अगले दो दिन में झारखंड, पश्चिम बंगाल और ओडिशा तक पहुंचेगा। इसका असर झारखंड में देखने को मिलेगा। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार समुद्र तल पर बना मानसून टर्फ जैसलमेर, सीधी, चाईबासा, दीघा होते हुए बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ रहा है। इसका असर झारखंड पर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने कहा है कि झारखंड में 28 अगस्त तक अलग-अलग इलाकों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी के अनुसार मौसम केंद्र ने चार दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। झारखंड में 27 अगस्त को होगा द्वितीय पुनरीक्षण के बाद मतदाता सूची का प्रकाशन। झारखंड विधान जहां विधानसभा चुनाव की घोषणा सितंबर में होने की संभावना है। वहीं 27 अगस्त को द्वितीय पुनरीक्षण के बाद मतदाता सूची यानी वोटर लिस्ट का प्रकाशन होगा। बता दें कि इसके बाद केंद्रीय चुनाव आयोग की टीम झारखंड का दौरा करेगी। खबर है कि टीम के दौरा करने के 15 दिन के अंदर चुनाव की घोषणा हो सकती है। 15 सितंबर के बाद चुनाव की घोषणा हो सकेगी। झारखंड के अलावा महाराष्ट्र में भी विधानसभा चुनाव की घोषणा होनी है। विधानसभा चुनाव से ठीक पूर्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झारखंड आ सकते हैं। खबर है कि सितंबर के प्रथम या दूसरे सप्ताह में प्रधानमंत्री का संताल परगना के दुमका में आने की मीडिया में खबर है।
केंद्र सरकार ने एकीकृत पेंशन योजना को दी मंजूरी। लाखों कर्मचारियों को प्रभावित करने वाले एक महत्वपूर्ण निर्णय में बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने शनिवार को एकीकृत पेंशन योजना यानी यूपीएस को मंजूरी दे दी, जो सुनिश्चित पेंशन और सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन प्रदान करती है। खबर है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक के बाद मीडिया को जानकारी देते हुए सूचना और प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि केंद्र सरकार के लगभग 23 लाख कर्मचारियों को एकीकृत पेंशन योजना यानी यूपीएस से लाभ होगा। कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की। कर्मचारियों के पास राष्ट्रीय पेंशन योजना या यूपीएस जारी रखने का विकल्प होगा। बता दें कि उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सुनिश्चित पेंशन प्रदान करने वाले सरकारी कर्मचारियों के लिए एकीकृत पेंशन योजना यानी यूपीएस को मंजूरी दे दी है। 50 प्रतिशत सुनिश्चित पेंशन योजना का पहला स्तंभ है, दूसरा स्तंभ सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन होगी। केंद्र सरकार के लगभग 23 लाख कर्मचारियों को एकीकृत पेंशन योजना से लाभ होगा। झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा आवेदन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है आज। झारखंड एकेडमी काउंसिल यानी जैक ने झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी जेटेट 2024 के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। खबर है कि ऑनलाइन आवेदन की नई अंतिम तिथि अब 26 अगस्त 2024 है, जो कि मूल तिथि 22 अगस्त 2024 से बढ़ा दी गई है। यह फैसला जैक पोर्टल में तकनीकी समस्याओं के कारण आया है, जिससे उम्मीदवारों को अपना पंजीकरण पूरा करने में बाधा आ रही थी। बता दें कि जेटेट के लिए अधिसूचना की तिथि थी 19 जुलाई 2024, वहीं आवेदन करने की अंतिम तिथि 23 जुलाई से 26 अगस्त 2024 तक थी। बता दें कि परीक्षा का स्तर प्राथमिक स्तर के शिक्षकों यानी कक्षा एक से पाँच के लिए अवधि ढाई घंटे, वहीं उच्च प्राथमिक स्तर के शिक्षकों के लिए परीक्षा की अवधि तीन घंटे निर्धारित है। ट्राई का कड़ा रुख कहीं पड़ न जाए भारी, बैंक अकाउंट से कट जाएंगे पैसे पर नहीं आएंगे SMS. Telecom regulatory authority of India यानी ट्राई ने फर्जी कॉल और मैसेज के खिलाफ अपनी मुहिम को और तेज कर दी है। नए नियमों के अनुसार टेलीकॉम कंपनियां एक सितंबर से ऐसे किसी भी मैसेज को ट्रांसमिट नहीं कर सकेंगी जिनमें यूआरएल, ओटीटी लिंक या एपीके शामिल हों। इसके अलावा ऐसे कॉल बैक नंबर्स को भी ब्लॉक कर दिया जाएगा जो टेलीकॉम कंपनियों की वाइट लिस्ट में रजिस्टर्ड नहीं है। इस कदम का मकसद स्पैम, खासतौर पर फिशिंग मैसेज पर रोक लगाना है। हालांकि इससे ग्राहकों को बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और ई कॉमर्स कंपनियों से मैसेज प्राप्त करने में कुछ दिक्कतें हो सकती हैं। कहा जा रहा है कि ये कदम ग्राहकों को फर्जी मैसेज और स्कैम से बचाने में मदद करेगा। यह कंज्यूमर्स के बीच टेलीकॉम कंपनियों और अन्य सर्विस प्रोवाइडर्स के बीच विश्वास बढ़ाएगा। यही नहीं, ये कदम टेलीकॉम सेक्टर में और ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी और जवाबदेही। रेलवे के आठ लाख कर्मचारियों समेत तेईस लाख केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगा यूपीएस का लाभ। केंद्र की मोदी सरकार ने 24 अगस्त को सरकारी कर्मचारियों को यूपीएस यानी यूनिफाइड पेंशन स्कीम के तहत पेंशन देने का ऐलान किया। इसको लेकर शिव गोपाल मिश्रा ने कहा है, यानी कि एआईआरएफ के महासचिव शिव गोपाल मिश्रा ने कहा है कि सिर्फ रेल कर्मचारियों को ही नहीं बल्कि 23 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को यूपीएस का लाभ मिलेगा। इसमें 8 लाख रेल कर्मचारी भी शामिल हैं। पुरानी पेंशन योजना और नई पेंशन योजना में मूल अंतर ये है कि ओपीएस नॉन कॉन्ट्रीब्यूटरी थी, जी हाँ कॉन्ट्रीब्यूटरी थी और एनपीएस कॉन्ट्रीब्यूटरी है। इसमें 10 प्रतिशत कर्मचारी का भी कटेगा। ये पहले भी कटता था, लेकिन वो ब्याज के साथ रिटर्न हो जाता था। उन्होंने कहा है कि सरकार ने नीति बदली है और जिस तरीके से नीति बदली है उससे तमाम लोगों को संतोष है कि कम से कम उनको रिटायरमेंट के समय पैसे मांगने के लिए मजबूर नहीं होंगे और किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। पेंशन के जरिए वो अपना गुजारा कर लेंगे। फाइव जी का युग हुआ ख़त्म, भारत में शुरू होगा सिक्स जी सेवा। भारत में फाइव जी सेवाओं का आगाज हो चुका है, जिसमें जियो और एयरटेल जैसी प्रमुख टेलीकॉम कंपनियों ने पूरे देश में फाइव जी नेटवर्क उपलब्ध कराया है। वोडाफोन आइडिया और बीएसएनएल भी जल्द ही फाइव जी नेटवर्क शुरू करने की तैयारी में है। बता दें कि लेकिन अब एक नई और बड़ी अपडेट सामने आई है। अब सरकार चाहती कि भारत सिक्स जी सेवाओं में सबसे पहले कदम बढ़ाए और वैश्विक नेता बने। इस दिशा में केंद्रीय टेलीकॉम मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने Reliance Jio, Bharti Airtel, Vodafone Idea और बीएसएनएल जैसी टेलीकॉम कंपनियों को सिक्स जी सेवा के विकास के लिए तेजी से काम करने का निर्देश दिया है। बता दें कि पिछले शुक्रवार को मंत्री ने टेलीकॉम ऑपरेटरों के साथ एक सलाहकार समिति की बैठक में भाग लिया, जहां उन्होंने सिक्स जी टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट पर जोर दिया। इससे पूर्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस पर घोषणा की थी कि भारत जल्द ही सिक्स जी तकनीक जी हाँ तकनीक में प्रवेश करेगा। मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के निर्देश अनुसार टेलीकॉम ऑपरेटरों ने बैठक में राइट ऑफ परमिट को सरल बनाने और बिजली की दरों और शुल्क की कमी करने की मांग है, जी हाँ मांग की है। इन मांगों को पूरा न होने पर सिक्स जी सेवा के विकास में रुकावट आ सकती है।
झारखंड के लोहरदगा से बड़ी खबर सामने है। यहां तालाब में डूबने से तीन बच्चे की मौत। झारखंड के लोहरदगा जिले में बड़ा हादसा हुआ है। यहां एक तालाब में डूबने से तीन मासूमों की दर्दनाक मौत हो गई है। खबर है कि तीनों बच्चों में एक की उम्र सात साल, बाकी दो की पाँच साल थी। तीनों बच्चे तालाब में नहाने के लिए उतरे थे। खबर है कि मामला लोहरदगा जिले के सेन्हा थाना इलाके इलाके का है। यहाँ के एक गुड़ी गांव में रविवार को एक हाथी आया था। हाथी को देखने के लिए गांव के कई बच्चे उसके पीछे टहल रहे थे। इतने में बच्चे नहाने के लिए एक तालाब के पास रुक गए। इसमें से तीन बच्चे तालाब में उतरे और खुद को संभाल नहीं सके और डूबने लगे। बच्चों के डूबने की सूचना जब परिजनों को मिली तो वहां पहुंचे और बच्चों को लेकर अस्पताल पहुंचे। अस्पताल में डॉक्टरों ने तीनों को मृत घोषित कर दिया।